नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मित्रों, प्रथम सेमेस्टर की परीक्षाएँ संपादित हो चुके हैं। बेसिकली डीएलएड के छात्र बहुत ज़्यादा हमसे जुड़े हुए हैं, तो इस समय जो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो मैं दे रहा हूँ डीएलएड के बेसिक मतलब कि उन्हें ही टारगेट करके मैं दे रहा हूँ। सेकंड सेमेस्टर के ज़्यादातर छात्र छात्राएँ जो है मैथ के वीडियोज़ को लेकर के काफ़ी ज़्यादा हमसे मांग की कि सर जो शार्ट नोट्स वीडियो आप दे रहे हैं वो बेहतर है, हम लोग जो है पेड बैच में ज्वाइन होकर के शार्ट नोट्स आपके पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग भी अगर पेड बैच में नहीं ज्वाइन हुए हैं तो टेलीग्राम का एक टेलीग्राम चैनल है जो पेड बैच है ना, उसमें आप ज्वाइन हो जाइए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जहां पे मैं बोल रहा हूं, वीडियो चल रहा है, उसके नीचे एक बाण लगा होता है, उस पर आप क्लिक करेंगे ना, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको जो है एक पहला पीडीएफ शार्ट नोट्स पीडीएफ के लिए एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर आप क्लिक करिएगा। जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको जो है मोबाइल नंबर मांगेगा, मोबाइल नंबर अपना डाल दीजिए, ओटीपी आएगा, उसके बाद अपना नाम डाल दीजिएगा। नाम डालने के बाद आपको पेमेंट का ऑप्शन आएगा, पेमेंट जैसे ही करेंगे आप उस ग्रुप में ज्वाइन हो जाएंगे। जब आप उस ग्रुप में ज्वाइन हो जाएंगे, ग्रुप में ज्वाइन होने के बाद, ठीक है, आपको सारे के सारे पीडीएफ, शार्ट नोट्स पीडीएफ जो मैं आपको यूट्यूब पर पढ़ाता हूं, जैसे कि मैं कल शार्ट नोट्स पीडीएफ नंबर 10 आपको दिया, ठीक है, दो पीडीएफ मैंने प्राइवेट किया। कुछ बच्चों ने कहा भैया आठवां और नौवां पीडीएफ मुझे नहीं मिला यूट्यूब पर, तो मैं आपको बता दूं अगर मैं अन्य बच्चों से पेमेंट ले रहा हूं इसका, तो उसका भी मुझे ध्यान रखना होता है। उसके लिए आप मुझे माफ़ी चा-, माफ़ करिएगा, क्योंकि मैं सा, सारी चीज़ें अगर मैं किसी से पेमेंट उसका लिया और आपको मैं फ्री दे रहा हूं तो उन लोगों को कुछ फ़ायदा नहीं होगा, इस वजह से मैं दो तीन वीडियो जो है प्राइवेट किया हूं, ठीक है। तो आप लोग अगर चाहते हैं तो इच्छा अगर जताते हैं, हमारे ऊपर विश्वास आप दिखाते हैं तो आप जुड़ सकते हैं। बाकी आपकी इच्छा, आज जितना भी हो सकेगा मैं पब्लिकली आपके लिए काम करने का प्रयास करूंगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में मित्रों हम आपके डीएलएड के सेकंड सेमेस्टर में जो है क्षेत्रफल, आयतन और धारिता की संकल्पना है, इकाई 11 है, इसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। आज बेसिकली हम त्रिभुज के क्षेत्रफलों पर चर्चा करेंगे। त्रिभुज के क्षेत्रफलों पर जो विशेष क्वेश्चन बन सकते हैं, विशेष क्वेश्चन का मतलब जो डीएलएड में क्वेश्चन बन सकते हैं, वैसे क्वेश्चनों की हम चर्चा करेंगे। और कुछ चीज़ें या यूं कहें तो कुछ आपको मैं याद करने के लिए दूंगा, और मैं आपसे एक वादा करता हूं कि आप इन चीज़ों को, आप मुझसे वादा करिए कि कल जब मैं अगली क्लास लूंगा इसी का, है ना, मैथ का अगली क्लास कल कर लूंगा, तो आप कल जो है इन फार्मूले को रट करके हमारे सामने आएंगे। क्योंकि देखिए वीडियो जो है आपके पास कैसे जाता है, अभी मेरे पास इतनी व्यवस्था नहीं, अपलोड मैं कर देता हूं, ठीक है। तो आप अपलोड ही वीडियो देखिए, लेकिन ऐसा समझिए कि मैं आपके सामने साक्षात हूं, ठीक है, ऐसा आप अनुभव करिएगा। बाकी आपकी इच्छा, आप जितना हम, जितना हमें सपोर्ट कर रहे हैं या जितना हमें प्रेम दे रहे हैं उसके सामने मैं नतमस्तक हूँ। वास्तव में मैं कुछ नहीं हूँ आपके प्रेम के सामने, ठीक है। तो आइए चलिए बात करते हैं क्षेत्रफल, आयतन और धारिता की संकल्पना। सबसे पहले हम क्षेत्रफल की बात करते हैं। आपको समझना चाहिए मित्रों क्षेत्रफल होता क्या है। क्या सबसे पहले आप समझिए कि क्षेत्रफल क्या होता है। मित्रों क्षेत्रफल जो होता है, क्षेत्र मतलब, क्षेत्र मतलब खेत, जो खेत होता है ना, ये खेत जो है तत्सम है, आपके टेट के हिंदी में भी आ सकता है। खेत तत्भव है, क्या है? तत्भव है, इसका तत्सम क्षेत्र होता है, ठीक है। किसी क्षेत्र या किसी खेत का या किसी इस, किसी तल का, क्या? किसी तल का, किसी तल का जो सीमा होती है, किसी तल की जो सीमा होती है, जैसे मान लीजिए एक तल है, ये पूरा तल है ना, एक तल है, ये जो मेरा व्हाइट बोर्ड दिख रहा है ये आपको तल दिखाई दे रहा है, एक समतल दिखाई दे रहा है। इस तल की जो सीमा होती है ए, यहां पर देखिए मैंने चौहद्दी बना दिया। आप अगर जानते होंगे चौहद्दी बोलते हैं इसे, हम देसिया भाषा में, तहसीलदार वाली भाषा में चौहद्दी बोलते हैं, ठीक है। मैंने इसका सीमांकन कर दिया। जब इसका सीमांकन कर दिया तो इस, जब किसी तल का सीमांकन कर दिया जाए तो उसके अंदर का जो भाग होता है, जो परिणाम होता है, जो निकल करके आता है, वही कहलाता है क्षेत्रफल, ठीक है। उम्मीद है क्षेत्रफल के बारे में आप समझ गए होंगे, क्योंकि डीएलएड में देखिएगा, डीएलएड में परिभाषा भी आपसे पूछ लेता है कि बताइए क्षेत्रफल क्या होता है। तो आप बताइएगा किसी तल का जब सीमांकन कर दिया जाता है तो उस सीमा के अंदर, उस सीमा के अंदर आए समस्त जो क्षेत्र होता है वह उस तल का क्षेत्रफल कहलाता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं क्षेत्रफल के बारे में आपने समझ लिया है क्षेत्रफल क्या होता है। अब क्षेत्रफल की इकाई की बात करें मित्रों, क्षेत्रफल की इकाई मित्रों आप देख रहे हैं कि जो क्षेत्रफल होता है वो लंबाई या चौड़ाई, किसमें? क्षेत्रफल हमेशा टू डायमेंशनल होता है, या तो लंबाई में होगा या तो चौड़ाई में होगा, ठीक है। क्या होगा? लंबाई या चौड़ाई में होगा। अब देखिएगा लंबाई किसमें मापते हैं, लंबाई भी मीटर में मापते हैं और चौड़ाई भी मीटर में मापते हैं, ठीक है। तो क्षेत्रफल का जो इकाई होगा वो क्या होगा? Metre square. जब किसी भी संख्या का दो बार गुणा करते हैं ना, पांच का पांच में गुणा कर दीजिए, इसे हम पांच का वर्ग लिख सकते हैं। उसी तरीके से यक्स का यक्स में गुणा कर दीजिए, इसे हम यक्स का स्क्वायर लिखते हैं, ठीक है। इतना तो आप जानते हैं। वैसे मीटर का मीटर में गुणा करेंगे तो मीटर का स्क्वायर लिखेंगे। उम्मीद है कि आप समझ गए हैं कि अच्छा इसमें टू डायमेंशनल अर्थात द्विविमी होता है। द्विविमी आप समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? अगर नहीं समझ रहे समझिए। जैसे एक घर है ना, तो घर, घर कैसा, जैसे मैं एक कमरे में हूँ, कमरा कैसा है, कमरा तीन बीमा है, तीन बीमी है, तीन बीमा इसमें है। कौन सी? कमरे की लंबाई है, कमरे की चौड़ाई है, कमरे की ऊंचाई है। लेकिन किसी खेत में आप पहुंच जाइए, अब खेत के मालिक से पूछिए भैया खेत कितना है, तो बताएगा भाई इतना मीटर लंबा, इतना मीटर चौड़ा है। अब वो थोड़ी बताएगा पाँच मीटर ऊंचा खेत है, नहीं, इतना नहीं बताएगा। जो क्षेत्रफल होता है हमेशा लंबाई और चौड़ाई में मापते हैं, दो बीमा उसकी होती है, इस वजह से इसे कहते हैं द्विविमी क्षेत्रफल, ठीक है। इसका जो क्षेत्रफल होता है मीटर स्क्वायर होता है। उम्मीद है कि क्षेत्रफल क्या है और क्षेत्रफल की इकाई क्या है आपने समझ लिया है, ठीक है। आगे आइए हम बात करते हैं धारिता के बारे में। थोड़ा सा बेसिक आपको जानना चाहिए। देखिएगा मैं आपको बता दूं, काफ़ी बच्चे डीएलएड के प्रथम सेमेस्टर में मात खा गए हैं, है ना। प्रथम सेमेस्टर के गणित विषय में उनकी गणित अच्छी थी, लेकिन फिर भी उन्हें जो है शायद फेल का सामना करना पड़ा। मैं बोलने में कतरा रहा हूँ, है ना, फेल का सामना करना पड़ा। क्यों करना पड़ा? क्योंकि उन्होंने जो है गणित उन्हें बहुत अच्छी तरीके से आती है, लेकिन उन्होंने जो लिखा ना, जो लिखा उन्होंने वो बहुत बेसिक तरीके से नहीं लिखा। आप डीएलएड कर रहे हैं, आप Primary के बच्चों को पढ़ाने जाएंगे, तो Primary के बच्चों को पढ़ाने जाएंगे तो इसमें ये नहीं देखा जाएगा कि आपके पास कितना टैलेंट है।
इसमें ये देखा जाता है कि आप कितने व्यवस्थित तरीके से अपने बच्चों तक अपने ज्ञान को डिराइव कर पा रहे हैं, है ना, ये देखा जाता है। इस वजह से काफ़ी सारे बच्चे जो है मैथ में उनकी बैक वगैरह लग गई है, इस बात को ध्यान रखिएगा। जो भी चीज़ें आप परीक्षा में लिखिए, डीएलएड की, बेसिकली डीएलएड की परीक्षा की बात कर रहा हूँ, जो भी चीज़ें आप लिखिए इतना बेहतरीन तरीके से लिख दीजिए कि एक एक चीज़ आप खोल करके लिख दीजिए सामने, तब जा करके आपको पूरा का पूरा नंबर मिलता है। ये डीएलएड का इतिहास है, ठीक है। चलिए धारिता की बात करें मित्रों, धारिता या आयतन ये दोनों जो है एक ही होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। धारिता आयतन में कोई अंतर नहीं होता है। जैसे मैं कहूं कि एक, एक गिलास है, इस गिलास की धारिता क्या है? धारिता का मतलब यह गिलास जो है कितना धारण कर सकती है, आयतन का मतलब इसमें कितना आ सकता है, ठीक है। देसी भाषा में समझिए, आयतन, आयतन मतलब इसमें कितना आ सकता है, इसमें कितना ग्रहण किया जा सकता है, धारिता मतलब इसमें कितना धरा जा सकता है, है ना, समझ गए ना, क्या धरा जा सकता है मतलब द्रव, है ना, द्रव, द्रव और द्रव्य में अंतर होता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। काफी बच्चे अभी नहीं जानते हैं द्रव क्या होता है और द्रव्य क्या होता है, ठीक है। द्रव, द्रव का मतलब होता है, द्रव का मतलब क्या होता है, लिक्विड। क्या होता है, लिक्विड, जो पानी वगैरह होती है वो लिक्विड होता है। और द्रव्य जो होता है यह पदार्थ का समानार्थी है, क्या है, पदार्थ का पर्यायवाची मानो द्रव्य होता है। द्रव्य और द्रव्य द्रव में अंतर होता है। तो एक गिलास है, गिलास के अंदर क्या रखा गया है, पानी रखा गया है। तो हम कहेंगे भैया ये पानी कितनी रखी गई है, तो हम कहेंगे भाई पानी कितनी रखी गई है, इसकी धारिता कितनी है, तो जितनी पानी ग्रहण कर रहा होगा वही इसकी धारिता होगी, है ना, वही उसका आयतन होगा। तो आयतन जो होता है वह कैसा होता है, वह त्रिविमीय होता है। इसकी लंबाई इतना चौड़ा पानी है, इतना ऊंचाई पानी है, कुछ लंबाई इसकी होगी, समझ रहे हैं ना। तो आयतन क्या होता है, आयतन जो है त्रिविमीय होता है, इसमें लंबाई, इसमें चौड़ाई और इसमें ऊंचाई भी होती है, ठीक है। इसकी जो बीमा होगी मीटर गुणे मीटर गुणे मीटर, मीटर की हम तीन बार गुणा करेंगे तो मीटर की घात तीन, इसकी जो इकाई होगी क्या होगी, मीटर की घात तीन। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आयतन की इकाई कितनी होती है, क्या होती है, तो मीटर की घात तीन होती है, ठीक है, या त्रिविमीय होती है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपने समझ लिया है क्षेत्रफल और आयतन होता क्या है या धारिता क्या होती है, ठीक है। तो आइए चलिए आगे हम बात करते हैं कुछ चीज़ें जो मैं आज आपके इस बेसिक क्लास में डिस्कस करने वाला हूं। मित्रों पूरा का पूरा डीएलएड का जो क्लास है ना, ये पूरा का पूरा बेसिक ही होता है, ठीक है, पूरा का पूरा बेसिक होता है। लेकिन कुछ, कुछ लोग कहते हैं भैया ये भी आप पढ़ा दीजिए, वो भी आप पढ़ा दीजिए। मैं अकेले हूँ यार, कितना आपके लिए मैं कर सकता हूँ, एक दो वीडियो में दे सकता हूँ। मैं निश्चित रूप से बताता हूँ, चाहे यूपी टेट का हो चाहे सी टेट का हो, कोई भी क्लास हो, है ना। मैं किसी अभिमान में नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अभिमान किसी का नहीं चला, लेकिन हर एक क्लास को चाहे वो मुझे आए या ना आए, लेकिन मैं जब इस मंच पर खड़ा होता हूँ ना, मैं जब इस मंच पर खड़ा होता हूँ, अपने आप को एज ए शिक्षक के तौर पे रखता हूँ, तो निश्चित रूप से मेरे लिए वो चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं। वास्तविकता बता रहा हूँ, है ना। कोई भी सब्जेक्ट हो मैं बहुत बेहतरीन तरीके से डिराइव कर सकता हूँ, लेकिन मेरे पास समय अभाव है, मैं ज़्यादा वीडियोज नहीं दे पा रहा हूँ, बस यही कारण है। जितना दे सकता हूँ उतना देने का आपके लिए प्रयास करूँगा और आजीवन करता रहूँगा।
इसी तरीके से आप सपोर्ट करिए, देखिए मैं क्या क्या कर देता हूं, है ना। देखिए चलिए क्षेत्रफल की बात करते हैं मित्रों। आज हम बेसिकली त्रिभुज के क्षेत्रफल की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? त्रिभुज की। त्रिभुज की क्षेत्रफल की बात करेंगे। सबसे पहले आप देखिएगा त्रिभुज क्या होता है। आप सभी लोग ये सब तो सब हर कोई जानता है यार। त्रिभुज क्या होता है? तीन आकृ तीन रेखाओं से घिरी हुई आकृति त्रिभुज कहलाती है। त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग कितना होता है? 180 अंश होता है। ये सब चीजें लिखने की जरूरत नहीं है, आप लिख लीजिएगा कि त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग 180 अंश होता है। ठीक है, आज हम किसकी बात कर रहे हैं? क्षेत्रफल, आयतन और धारिता की बात कर रहे हैं ना, क्षेत्रफल और आयतन की बात कर रहे हैं ना। तो हम त्रिभुज का परिमाप वगैरह नहीं देखेंगे। आपने परिमाप प्रथम सेमेस्टर में पढ़ा, परिमाप जो है प्रथम सेमेस्टर में आपने क्या पढ़ा? कोई भी आकृति आपके सामने आ जाए उसका परिमाप क्या होता है? परि मतलब चारों ओर, माप मतलब मापना, चारों ओर का जो माप होता है वो परिमाप होता है। आपने पहले पढ़ लिया है, है ना। अब द्वितीय सेमेस्टर में आपको क्षेत्रफल पढ़ना है। तो बेसिकली आज हम चर्चा करेंगे त्रिभुज के क्षेत्रफल के बारे में। क्या चर्चा करेंगे? त्रिभुज के क्षेत्रफल के बारे में। मित्रों ध्यान रखिएगा, कहीं भी किसी भी सवाल में आपसे त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछ लिया जाए, है ना, त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछ लिया जाए, अगर त्रिभुज में क्षेत्रफल में त्रिभुज की ऊंचाई दी गई है, ठीक है, त्रिभुज की ऊंचाई दी गई है और त्रिभुज का आधार दिया गया है, आधार जिस पर यह त्रिभुज टिका हुआ है। जैसे ये त्रिभुज है ना, ये त्रिभुज आपके सामने है, इस त्रिभुज का ये आधार है, इस त्रिभुज का ये आधार है और ये इसकी ऊंचाई है। अगर ये दोनों आपको पता है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल बहुत आसानी से आप निकाल दीजिएगा। त्रिभुज का क्षेत्रफल आप ध्यान रखिएगा, जब त्रिभुज में त्रिभुज का आधार और ऊंचाई दी रहे, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो गुणे आधार गुणे आधार गुणे ऊंचाई। ठीक है, बस ये होता है। किसी भी त्रिभुज में अगर उसका क्षेत्रफल आपको निकालना है, उसका आधार पता और उसकी ऊंचाई पता है, ऊंचाई मतलब लंबवत, है ना, तो आप उसका क्षेत्रफल एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई से निकाल सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं बेसिकली आपने जान लिया। अब एक होता है हीरोन, हीरोन, हीरोज फार्मूला। क्या होता है? इसे हम कहीं कहीं पर हीरोन फार्मूला लिखा होता है, है ना। क्या लिखा होता है? हीरोन फार्मूला। जैसे किसी किसी त्रिभुज में आपको केवल और केवल तीनों आकृति मतलब कि तीनों भुजाएं दी, दी हुई रहेंगी, आपको कुछ भी नहीं पता चलेगा, तो आप डायरेक्टली कैसे निकालेंगे? तो हीरोन फार्मूला आप एक ध्यान रखिएगा, मैं आपको बता रहा हूं, अगर आप छात्रा हैं या छात्र हैं, आप इन चीज़ों को लिखिएगा और दो तीन बार जो है रटने का प्रयास करिएगा, है ना। मेरी बातें आपको चाहे जैसे लग रही हों, चाहे मैं चाहे जैसे आपसे बात कर रहा हूं, लेकिन आपके भलाई इसी में है कि आप इन चीज़ों को रट लीजिएगा, अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा, है ना। चलिए, हीरोन फार्मूला क्या होता है? Under root S, S minus A, S minus B, S minus C, ये हीरोन फार्मूला होता है। अब इसमें लोग कहेंगे भैया यस क्या है? मित्रों जो यस है ना, यस को अर्ध परिमाप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अर्ध परिमाप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अर्ध परिमाप। अब अर्ध परिमाप क्या होता है भैया? जैसे आपके पास एक त्रिभुज है, ई चार है, ई पांच है, ई सात है। क्या है? ये चार है, ई पांच है, ई सात है। एक त्रिभुज है ए बी सी, दिखाई दे रहा है नीचे ना? ये त्रिभुज है ए बी सी, ये चार है, ये पांच है, ये सात है। आपसे कहे भैया इसका अर्ध परिमाप क्या होगा? सबसे पहले बताइए इसका परिमाप क्या होगा। इसका परिमाप होगा चार धन पांच धन सात, चार पांच नौ सात सोलह, सोलह इसका परिमाप हो जाएगा। अर्ध परिमाप का मतलब इसका आधा, इसका दो कर दीजिए, आधा मतलब दो बटे दो, दो अठे सोलह, इसका अर्ध परिमाप मतलब यस का मान जो आ जाएगा वो आठ आ जाएगा। ठीक है, अब यही आपसे कहा जाए कि इसी त्रिभुज का एक त्रिभुज ए बी सी है जिसकी भुजा ए बी चार सेंटीमीटर, बी सी सात सेंटीमीटर, सी ए पांच सेंटीमीटर है, तो क्या बताना है आपको? इसका क्षेत्रफल बताना है। तो क्षेत्रफल आप इस फार्मूले से अगर निकालना चाहते हैं तो भैया क्या करेंगे, पहले अर्ध परिमाप निकालेंगे। अर्ध परिमाप हमने निकाल लिया आठ, अब इसमें रख दीजिए अंडर रूट आठ, आठ माइनस ए, ए का मतलब एक भुजा को ए मान लीजिए, एक भुजा को बी मान लीजिए, एक भुजा को सी मान लीजिए। ठीक है, हाँ समझ में आ रहा है ना? हाँ बढ़िया समझ में आ रहा है। तो आठ माइनस चार, फिर यस माइनस बी, आठ माइनस बी किसे माने हैं? पांच को, आठ माइनस पांच। सी किसे माने हैं? आठ माइनस सात। ठीक है, ऐसे कर दीजिए, उत्तर निकाल दीजिए, अंडर रूट आठ गुणे आठ में से चार गया चार गुणे आठ में से पांच गया तीन गुणे आठ में से सात गया एक। ठीक है, अब इसे बाहर कैसे निकालते हैं? सबसे बड़ी विडंबना यही है कि भैया वर्गमूलवा में से जो बाहरवा अक्षरवा निकालते हैं काफी लोगों को नहीं आता है। आप ध्यान ध्यान रखिए कैसे निकालेंगे। देखिएगा, जिसको आप तोड़ सकते हो तोड़ दीजिए। अब देखिए मैं आठ को तोड़ सकता हूं, किसमें? चार गुणे दो में तोड़ सकता हूं। अब इस चार को चार ही रहने देता हूं, अभी बताऊंगा क्यों। चार, यहां पे तीन, यहां पे एक। ठीक है, अब देखिए एक का वर्गमूल हमेशा एक होता है, एक का वर्गमूल हमेशा एक, ये बाहर आ गया। अब इस चार और चार, इस चार और चार जो देखिएगा वर्गमूल में हमेशा जोड़ा लिया जाता है, जब जोड़ा बन रहा है तो उसमें से एक को काट के बाहर निकाल दीजिए, चार बाहर आ गया। अब यहां बच रहा है दो, यहां बच रहा है तीन। भैया इनके कोई जोड़े नहीं है, इनका कोई जीवन साथी है ही नहीं, तो इनको रहो भाई अकेले आप रहो। ठीक है, अब इनको कर देंगे अंदर, दो तिया छह। ठीक है, इन्हें बाहर नहीं निकाल पाएंगे, जब भी बाहर निकालेंगे जोड़े के साथ निकालेंगे, अकेले निकालेंगे तो दर्द होगा, है ना। तो चार एक के चार अंडर रूट छः, इसका जो मान आ जाएगा चार अंडर रूट छः। आगे देखिएगा, आगे क्या होगा, मीटर स्क्वायर होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, मीटर स्क्वायर, क्योंकि क्षेत्रफल का जो मात्रक होता है हमेशा मीटर स्क्वायर होगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आप अच्छी तरीके से समझ गए हैं कि कैसे कैसे मैं बताने का प्रयास कर रहा हूं। ठीक है, त्रिभुज का क्षेत्रफल आपने जान लिया। एक मैंने क्या बताया, जब त्रिभुज का ऊंचाई और आधार दिया रहे तब उसका क्षेत्रफल क्या होगा, एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई। और जब त्रिभुज का कुछ ना पता हो, केवल केवल और केवल तीनों भुजाएं पता हो, तब उस त्रिभुज का क्षेत्रफल हीरोन फार्मूला से आप निकालिएगा। कहीं कहीं पर हीरोज फार्मूला भी लिखा गया है, अब इसमें आप टीका टिप्पणी मत करिएगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं दो चीजें आपने सीख लिया, दो चीजें आपने सीखा। क्लास थोड़ी सी लंबी हो जाए उससे आपको कोई मतलब नहीं है, लेकिन आप समझने का प्रयास करिएगा और मैं दिल से समझाने का प्रयास कर रहा हूं, ठीक है। आगे मैं बात करता हूं त्रिभुज के प्रकार के बारे में, जहां से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन तो हर एक जगह से आएगा, ऐसा नहीं है कि यहां से आएगा यहां से नहीं आएगा, क्वेश्चन हर एक जगह से आएगा, लेकिन डीएलएड में जहां से क्वेश्चन पूछा जाता है वो चीजें मैं बता रहा हूं। त्रिभुज के प्रकार मैंने यहां पे लिखा है, देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा शायद। एक प्रकार मैंने लिखा है समकोण त्रिभुज, एक प्रकार मैंने लिखा है समबाहु त्रिभुज, एक प्रकार मैंने लिखा है समद्विबाहु त्रिभुज, एक प्रकार मैंने लिखा है विषमबाहु त्रिभुज। समझ गए ना क्या क्या मैंने लिखा। अब देखिएगा इनके बारे में, इनके क्षेत्रफलों की हम चर्चा कर लेते हैं, इनके क्षेत्रफलों की जहां से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। देखिए समकोण त्रिभुज क्या होता है, ध्यान रखिएगा। समकोण त्रिभुज में मित्रों जो, जो होता है, एक त्रिभुज हमेशा समकोण होता है। क्या होता है? एक, एक कोण, समकोण त्रिभुज में एक कोण हमेशा जो है समकोण होता है। क्या होता है? एक कोण हमेशा समकोण होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। ए बी सी, एक कोण क्या होगा? समकोण होगा, वो होगा समकोण। एक भुजा सबसे बड़ी होगी, ठीक है। समकोण त्रिभुज में आप सभी लोग बेसिकली समकोण त्रिभुज बहुत दिन से पढ़ रहे हैं, इसमें कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है। जो समकोण त्रिभुज होता है इसमें एक कोण समकोण होता है। समकोण क्या होता है? ऐसा कोण जिसका मान 90 अंश हो वह समकोण होता है, ठीक है ना। चलिए अब बताइए समबाहु त्रिभुज क्या होता है? समबाहु त्रिभुज जो होता है जिसमें तीनों भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। अगर ए बी सी तीन भुजाएं हैं, तीनों भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, होता है समबाहु त्रिभुज। कुछ बताने की आवश्यकता है? नाम से ही स्पष्ट है यार। आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि बताइए समबाहु त्रिभुज क्या होता है, आप लिखिए कि समबाहु त्रिभुज ऐसा त्रिभुज होता है जिसके तीनों भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, हो गया समबाहु त्रिभुज। समकोण त्रिभुज क्या होता है? आप बताइए। समकोण त्रिभुज में एक कोण जो है 90 डिग्री का होता है। समकोण त्रिभुज में एक आधार होता है, एक लंब होता है, एक कर्ण होता है। ये सभी चीजें तो आप जानते हैं ना। सबसे बड़ी भुजा जो होती है उसे हम कर्ण बोलते हैं, जिस पर ये टिका हुआ रहता है उसे हम आधार बोलते हैं, ठीक है। और ये जो होता है इसे हम लंब बोलते हैं। ये सब चीजें आप जानते हैं, है ना, और उम्मीद है कि आप जान रहे होंगे, इतनी चीजें आपको पता होनी चाहिए। समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है? समद्विबाहु त्रिभुज का मतलब दो भुजाएं आपस में बराबर हो। क्या हो? दो भुजाएं आपस में बराबर हो, तीसरी भुजा आपस में बराबर नहीं होनी चाहिए, हो गई समद्विबाहु त्रिभुज। विषमबाहु त्रिभुज का मतलब क्या होगा? तीनों भुजाएं आपस में बराबर ना हो। क्या हो? तीनों भुजाएं आपस में बराबर ना हो, होती है सम विषमबाहु त्रिभुज, ठीक है। अब आपको ये नहीं जानना था, मैंने बेसिकली आपको बताया कि आपको इसी चारों में से क्षेत्रफल वगैरह पूछा जाता है कि समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, विषमबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है। ऐसे क्वेश्चन आपसे डीएलएड में ही नहीं पूछा जाता है, ऐसे क्वेश्चन आपसे जो है आपके कंपटीशन की परीक्षा में भी पूछा जाता है। लेखपाल की अभी परीक्षा हुई है ना, लेखपाल की परीक्षा, उसमें पूछा गया था एक, एक आयत का एक आयत की लंबाई 12 है, चौड़ाई 13 है, तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा? यह भी आपसे लेखपाल की परीक्षा में पूछा गया था। तो आप यकीन मानिए ऐसे ही सवाल आपके यूपी टेट में आएंगे, ऐसे ही सवाल आपके सी टेट में आएंगे और ऐसे ही सवाल आपके एस टेट में आएंगे जो आपको सफलता दिलाएंगे। जो चीज़ें यहाँ पे चल रही है ना, यही चीज़ें आपको आगे देखने को मिलेंगी, है ना।
तो चलिए इनके क्षेत्रफलों की चर्चा कर देते हैं, कल मैं आपसे सवाल की चर्चा करूंगा, ठीक है। और वैसे अगर आप चाहेंगे तो मैं सवाल यहां पे आपको दे देता हूं, जो सवाल आपको लगाने हैं, ठीक है। देखिएगा, समकोण त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है, इसका क्षेत्रफल, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है, आपको ध्यान रखना है, रटना है, नहीं याद होता है चार बार लिखना है, तभी लिखेंगे तभी आपका कल्याण होगा। समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो गुणे आधार गुणे आधार गुणे लंब, लंब, लंब का मतलब होता है ऊंचाई, एक बटे दो गुणे आधार गुणा लंब, ठीक है। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है अंडर रूट तीन बटे चार गुणे भुजा की घात दो, अंडर रूट तीन बटे चार गुणे भुजा की घात दो, ये होता है समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है। समद्विबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल की बात करें तो मित्रों ये होता है एक बटे दो A under root four B square minus A square. अब इसमें कुछ लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, भैया ए का है बी का है, है ना। तो ये समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है, ध्यान रखिएगा, आप लोग आपको रटना है। अब इसे कुछ लोग कहेंगे भैया इसे बताइए कैसे होता है, नहीं बताने का, बताने की कोई जरूरत ही नहीं है, है ना। बस आपको यही रखना है कि समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो A under root four B square minus A square. अब इसे कैसे याद करना है देखिएगा, जो समद्विबाहु त्रिभुज बनेगा जो उसकी समान भुजाएं होंगी उसे हम ए से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। समान भुजाओं को ए से प्रदर्शित करते हैं, असमान भुजा को बी से प्रदर्शित करते हैं। तो इसका क्षेत्रफल जो होता है एक बटे दो A under root four B square minus A square, ठीक है। आपको अगर नहीं याद होता है, दो एक बार आप याद करने का प्रयास करेंगे तो निश्चित रूप से आपको याद हो जाएगा, ठीक है। विषमबाहु त्रिभुज का, विषमबाहु त्रिभुज में अभी मैंने बताया जब तीनों भुजाएं बराबर ना होती हों तो उसका एक ही फार्मूला है, under root S S minus A S minus B S minus C, ये पूरा अंडर रूट में है, ये होता है फार्मूला। अब आपको कैसे याद करना है बताइए। समको समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो गुणे आधार गुणे लंब, एक बटे दो गुणे आधार गुणे लंब। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल अंडर रूट तीन बटे चार गुणे भुजा का वर्ग। समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो A under root four B square minus A square. यहां पर ए क्या है, समान भुजा है, बी क्या है, असमान भुजा है। मैंने बताया यहां पे ए जो है समान भुजा है, बी असमान भुजा है। विषमबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, under root S S minus A S minus C, ठीक है। Under root S S minus A S minus B S minus C. यहां पर एस क्या है, अर्ध परिमाप है, ए बी सी क्या है, भुजा है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं समझ गए हैं अच्छी तरीके से समको मतलब त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, त्रिभुज के क्षेत्रफल को कैसे निकालते हैं। अब हम आपके सामने दो तीन चीज सवाल लिख देते हैं, जिस सवालों से आप बेहतरीन तरीके से जान पाएंगे कि कैसे क्या होता है, ठीक है। तो आइए चलिए सवाल हम आपके सामने रख देते हैं।
सवाल जो है उसकी फोटो यहाँ पर चपका, चस्पा कर दे रहा हूँ क्योंकि बुक का ही है, है ना, आपके बुक का ही है, डीएलएड के बुक का ही है। तो आपके सामने पहला सवाल है कि एक, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल 42 मीटर है, एक त्रिभुज का, त्रिभुज का आधार क्या दिया गया है? पहला सवाल, त्रिभुज का आधार आपको लिखना ऐसे है, त्रिभुज का आधार, त्रिभुज का आधार कितना दिया गया है? 42 मीटर। त्रिभुज का आधार दिया गया है 42 मीटर और ऊंचाई दिया गया है, ऊंचाई कितना दिया गया है? ऊंचाई दिया गया है 14 मीटर। तो आपसे कहा गया है त्रिभुज का क्षेत्रफल बताइए। मैंने बताया जब त्रिभुज का आधार और ऊंचाई दिया रहता है उसका क्षेत्रफल क्या होता है? एक बटे दो गुणे आधार, एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई, यही होता है ना। तो एक बटे दो आधार कितना है? बयालीस, ऊंचाई कितना है? चौदह। तो काट दीजिए, दो सत्ते चौदह और बयालीस का सात में आप गुणा करेंगे, सात दूनी चौदह का चार हासिल एक, सात चौका अट्ठाईस एक उनतीस, दो सौ चौरानवे मीटर स्क्वायर, ये उसका आ गया क्षेत्रफल। ठीक है, तो आपको कैसे गुणा उड़ा कर लेते हैं कि नहीं कर लेते हैं? नहीं कर लेते हैं तो आप इसे करने का प्रयास करिएगा। आधार दिया है, ऊंचाई दिया है, क्षेत्रफल आसानी से निकाल लेंगे। फार्मूला कौन सा लगाएंगे? एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई। ठीक है, तो उम्मीद है पहला सवाल आपने समझ लिया। तो चलिए एक सवाल मैं और आपको देता हूं। एक समबाहु त्रिभुज का सवाल देख लीजिए। समबाहु त्रिभुज का सवाल क्या दिया गया है? समबाहु त्रिभुज का सवाल दिया गया है, दूसरा सवाल है, एक समबाहु त्रिभुज की भुजा की लंबाई 10 सेंटीमीटर है। समबाहु त्रिभुज की भुजा, समबाहु त्रिभुज की, समबाहु त्रिभुज की भुजा, समबाहु त्रिभुज की भुजा 10 सेंटीमीटर है, 10 सेंटीमीटर है, तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा? उसका क्षेत्रफल क्या होगा? अभी आपने देखा कि समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, बताइए। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल अंडर रूट तीन बटे चार गुणे भुजा का वर्ग। अभी पढ़ा ना आपने, अंडर रूट तीन बटे चार गुणे भुजा का वर्ग पढ़ा कि नहीं पढ़ा, है ना। तो अंडर रूट तीन बटे चार गुणे भुजा कितना है? दस। दस का वर्ग मतलब दस गुणे दस कर दीजिए, है ना। दो दूनी चार, दो पचे दस, दो पचे दस, पाँच पचे पच्चीस, पच्चीस रूट तीन, ये हो गया पच्चीस रूट तीन मीटर स्क्वायर। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आ गया। अच्छा, एक चीज मैं आपको एक्स्ट्रा बता रहा हूं क्योंकि मैं समझता हूं आपकी कमजोरी कहाँ है। जैसे अंडर रूट पाँच गुणे अंडर रूट छः कर दिया गया, अब इसको गुणा कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे? हाँ, करना चाहिए इसका गुणा। इसे आप लिखिएगा अंडर रूट पाँच छः का तीस, क्या लिखेंगे? अंडर रूट तीस लिखेंगे इसे। अंडर रूट तीन गुणे अंडर रूट दो क्या हो जाएगा? अंडर रूट छः। ठीक है, लेकिन अगर आपसे कहा दिया अंडर रूट तीन गुणे अंडर रूट तीन कर दीजिए तो, तो ये तीन ही आएगा। क्यों? क्यों तीन आएगा? क्योंकि अंडर रूट तीन गुणे अंडर रूट तीन बराबर अंडर रूट तीन तीन नौ, नौ आता कि नहीं आता है? नौ का वर्गमूल क्या हो जाएगा? नौ का वर्गमूल तीन आएगा। इसलिए जब समान अंडर रूट का गुणा करेंगे तो अंडर रूट हट जाता है और वही उत्तर आ जाता है। ठीक है ना? समझ गए कि नहीं समझ गए? उम्मीद है कि समझ गए होंगे और बेहतरीन तरीके से समझ रहे होंगे। ठीक है ना? चलिए भैया, एक सवाल और है।
एक समकोण त्रिभुज के, एक समकोण त्रिभुज के आकार की, आकार की भूमि का क्षेत्रफल, आकार की भूमि का क्षेत्रफल 2480 वर्ग मीटर है। अब भैया समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल दे दिया, पहले में दे दिया है, जो दिया है देखिएगा डीएलएड में नंबर पाने के लिए जो दिया है उसे लिखना है, जो निकालना है उसे और बढ़िया से लिखना है, है ना। लिखिए एकदम इतना चपकौआ लिखिए ना कि टीचर खुश हो जाए, यार ये इतना वीआईपी मास्टर होगा ना, इतना वीआईपी मास्टर होगा, बच्चों के सामने केवल बोलेगा बच्चे एकदम फटाफट फटाफट सीखेंगे, बाद में आईएएस बनेगा वही लड़का, है ना। तो आपको टीचर बनना है तो टीचर इतना बेहतरीन बन जाइए कि अब क्या बताएं, है ना। पहले दिया है समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल ये दिया है, लिखिए समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना दिया है, 2480, 2480 वर्ग मीटर दिया है, लिखिए। उसके बाद दिया है समकोण बनाने वाली एक भुजा की लंबाई 124 मीटर है। अब बताइए भैया समकोण त्रिभुज ऐसे बनना था ना, बनता है ऐसे बनता है कि नहीं बनता है, बताइए। समकोण त्रिभुज ऐसे बनता है ना। अब पहले दे दिया है इसका क्षेत्रफल 2480, लिख दीजिए 2480 इसका क्षेत्रफल है भाई, बवाल खत्म, बीच में 2480। अब दिया है कि समकोण बनाने वाली एक भुजा 124 मीटर, चाहे ई मान लो चाहे ई मान लो, समकोण को कितनी भुजाएं बना रही है, यही भुजाएं, यही दो भुजाएं तो इसकी समकोण बनाती है, एक आधार एक ऊंचाई, ये आधार है, ये आधार है, ये ऊंचाई है, यही दो भुजाएं तो इसको समकोण बनाती हैं। समकोण क्या होता है, जो 90 अंश का कोण होता है वो समकोण होता है, और समकोण त्रिभुज में समकोण यही दो भुजाएं बना रही हैं, एक आधार एक लंब। या तो आधार 124 मान लीजिए या तो लंब 124 मान लीजिए, कोई भी मान लीजिए। तो आपने आधार को 124 मान लिया है ना। आपको यहां लिखना है समकोण बनाने वाली, समकोण बनाने वाली, समकोण बनाने वाली एक भुजा, एक भुजा माना, माना आधार, माना आधार बराबर 124 मीटर, ठीक है। क्या कहा है, दूसरी भुजा, दूसरी भुजा की लंबाई प्रश्नवाचक चिन्ह। अब यहां से लगाइए, यहां से क्या करना है आपको, इसे लिखना है भैया, लिखेंगे तभी नंबर मिलेगा। चूंकि समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई, आधार गुणे लंब, होता कि नहीं होता है? अरे बताइए, होता है कि नहीं होता है? होता है ना। तो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो गुणे आधार गुणे लंब, ऐसे लिखिए आप। और उसके बाद समकोण त्रिभुज के क्षेत्रफल की जगह लिखिए 2480 बराबर एक बटे दो गुणे आधार, आधार आपने मान लिया 124। अब आपको निकालना क्या है, लंब निकालना है। क्या निकालना है, लंब निकालना है, है ना। अब कुछ लोग इसे सॉल्व नहीं कर पाएंगे, है ना। कुछ लोगों को दिक्कत होती होगी भाई सॉल्व करने में, तो मैं बता देता हूं कैसे आपको इसे सॉल्व करना है। 124 लिखा गया, इसके नीचे एक लिख दीजिए, 124 बटे एक, लंब के नीचे एक लिख दीजिए, लंब बटे एक, 2024 बटे अस्सी के नीचे एक लिख दीजिए, जो भी लिखा गया है सीधा सीधा उसके बटे एक लिख दीजिए, आपको अंश हर अंश हर आपको दिखाई देने लगेगा। अब इसे तिर्यक तिर्यक तिरछा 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 गुणा मार दीजिए, गुणा मारिए तिरछा तिरछा, 2480 ऐसे ऐसे गुणा मारो, 2480 गुणे दुई। अब एक एक कोई लिखने की जरूरत नहीं है, लिखेंगे ना लिखे, एक से किसी संख्या में गुणा करो या ना गुणा करो कोई फर्क नहीं पड़ता है, मत लिखिए। 2480 गुणे दो बराबर 124 गुणे लंब, 124 गुणे लंब, है ना। अब आपको निकालना है लंब, लंब निकालना है, लंब के साथ क्या है 124 है, लंब के साथ 124 कोने में है गुणा में, और आपने बचपन से सुना है कि गुणा वाली संख्या बराबर के दूसरी ओर बटे में जाती है और अपना काम कर देती है। तो गुणा वाली संख्या बराबर के दूसरी ओर किसमें आ जाएगी, बटे में आ जाएगी और यहां से हट जाएगी, ठीक है। तो 124 का पहाड़ा पढ़ दीजिए, 124 दूनी दो सौ अड़तालीस होता है, एक ठी जीरो लगा, एक ठी जीरो लगा दीजिए, तो लंब बराबर क्या हो जाएगा, लंब बराबर हो जाएगा बीस दुआई चालीस, चालीस मीटर आ जाएगा, ठीक है। आ गया सवाल समझ में कि नहीं आया? ये बहुत छोटा सा सवाल था, कोई बड़ा सवाल नहीं है, केवल आपको ऐसे लिखना है, लिखने के बाद आपको हल कर देना है, आपको फार्मूला आना चाहिए, निश्चित रूप से आप सवाल लगा ले जाएंगे, ठीक है। चलिए मैं आपके सामने जो है, अगर इसमें सवाल होगा तो मैं आपके सामने सवाल रखता हूं, ठीक है। हाँ भैया सवाल है, चलिए आप लोग सवाल, सवाल लगाइएगा, ये सवाल आपकी ही बुक का है, आप लोग सवाल जरूर लगाइएगा। एक, एक सवाल है इसमें, एक सवाल है, है ना। सवाल क्या है, चलिए एक सवाल है, उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी भुजाएं 21 मीटर, 21 मीटर, 17 मीटर और 10 मीटर हैं, 10 मीटर हैं। इसका आपको क्षेत्रफल निकालना है, ठीक है। निकालिएगा जरूर, अगर नहीं निकालेंगे तो भैया आप जाने आपका काम जाने। पहला सवाल है। दूसरा सवाल लिखिएगा, एक समकोण त्रिभुज का आधार, एक समकोण त्रिभुज का आधार, आधार 5 सेंटीमीटर, ऊंचाई 8 सेंटीमीटर, ऊंचाई 8 सेंटीमीटर, इसका आपको निकालना है क्षेत्रफल। निकालिएगा जरूर समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल। अगर आप नहीं निकालेंगे ना तो आप भूल जाएंगे, फार्मूला भूल जाएंगे, है ना, इसी वजह से कह रहा हूं निकालिएगा। और एक जो है तीसरा सवाल लिखिए, एक समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है, समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है जिसकी, जिसकी समान भुजाओं की लंबाई, समान भुजाओं की लंबाई, समान भुजाओं की लंबाई, लंबाई 5 मीटर है तथा असमान भुजा की लंबाई, असमान भुजा की लंबाई सात मीटर है, उसका क्षेत्रफल निकालना है। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो A under root four B square minus A square. यहाँ पे ए क्या है? समान भुजा की लंबाई, बी क्या है? बी क्या है? असमान भुजा की लंबाई, है ना। तो आप जरूर निकालिएगा सवाल, हल करेंगे कि नहीं करेंगे? हल करेंगे, ठीक है। ये तीन सवाल आपके सामने मैं रखता हूं। वैसे जितने भी सवाल आपको मिले, समकोण, समद्विबाहु, समद्विबाहु, समबाहु, हीरोन फार्मूला वगैरह, ये सभी चीज़ें आपको याद करनी है, है ना। अब आगे, आगे कौन सा क्षेत्रफल आएगा? समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, समलंब का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल। अब जब क्षेत्रफल, आज मैंने केवल त्रिभुज का क्षेत्रफल पढ़ाया है ना, ज़्यादा पढ़ा दूंगा तो आप कहेंगे यार ज़्यादा पढ़ा दिए। कल अगर अगली क्लास में लूँगा तो उसमें जो है चतुर्भुज वगैरह का जो क्षेत्रफल, समलंब हुआ, समांतर हुआ, स, स, सम, जितने भी चतुर्भुज बन सकते हैं आपकी परीक्षा से रिलेटेड, और ऐसे ही सवाल आपके टेट में भी पूछे जाएंगे। ऐसा नहीं है कुछ बच्चे कहेंगे भैया टेट के लिए कैसा, यूपी टेट सी टेट में भी ऐसे ही सवाल पूछे जाते हैं, कहीं बाहर से सवाल नहीं टपकता है, है ना। बस इतना हो गया काम हमारा। आगे जितने सवाल दिए उतने सवाल लगाइएगा, आपकी किताब में जितने सवाल दिए गए किस सवाल लगाइएगा। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं भैया इसके लिए कौन सी स्पेशल मैं बुक पढ़ूं, तो अगर आप डीएलएड के सेकेंड सेमेस्टर में है और आप गणित पढ़ना चाहते हैं तो कक्षा सातवीं का जो गणित है, है ना, कक्षा सातवीं का जो गणित है आप उसे ले लीजिएगा। सातवीं का गणित कहाँ मिलेगा आपको? परिषदीय विद्यालयों का जो गणित है, है ना, जो सरकारी किताबें चलती है आप वही पढ़िएगा। निश्चित रूप से पूरा का पूरा, पूरा का पूरा जो भी आपका सिलेबस में है वहाँ पे मिल जाएगा, है ना। और आखिरी में मैं यही कहूँगा कि अगर आप लोग डीएलएड सेकंड सेमेस्टर के लिए तैयारी कर रहे हैं और निश्चित रूप से आप तैयारी करना चाहते हैं और Nishant ज्ञान के साथ जुड़ करके तैयारी करना चाहते हैं, हम पर विश्वास दिखाना चाहते हैं, और वैसे भी जितना आपने आज तक विश्वास दिलाया है वह मेरे लिए अमूल्य है, वह मेरे लिए सौभाग्य की बात है। लेकिन फिर भी कुछ बच्चे अगर अभी भी सौ, अ, मतलब कि हमसे जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप उस लिंक पर क्लिक करिएगा। लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप हमारे पेड टेलीग्राम चैनल पर पहुंच जाएंगे। वहां पे आपको डीएलएड सेकंड सेमेस्टर के पूरे के पूरे नोट्स, साठ नोट्स जो मेरी तरफ से प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, निश्चित रूप से आपको मिलता रहेगा। कुछ बच्चे कह रहे थे भैया एक साथ प्रोवाइड करिए, तो मैं आपको बता दूं एक साथ तो आपको किताब भी प्रोवाइड करा दी जाती है, क्या आप पढ़ लेते हो? नहीं पढ़ पाते हो। इसी वजह से मैं दो तीन पेज, दो तीन पेज आपको दे रहा हूं, जिससे आपके अंदर पढ़ने की ललक जगी रहे, है ना, अनवरत। मैंने आज, अ, मतलब कि मैंने आज कम्युनिटी पर एक पोस्ट डाला है अपनी फोटो के साथ, उसमें मैंने लिखा है अनवरत परिश्रम ही, अनवरत परिश्रम ही सफलता का एकमात्र विकल्प है। जितना लगातार आप परिश्रम करेंगे एक दिन निश्चित रूप से आप सफल होंगे, है ना। और हमेशा जो भी चीज़ें आप जीवन में हासिल कर रहे हैं, जैसे आज डीएलएड के प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा आपने उत्तीर्ण किया, कल डीएलएड की द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षा आपने उत्तीर्ण किया, तो निश्चित रूप से जो भी चीज़ें आप जीवन में उत्तीर्ण कर रहे हैं, जो भी चीज़ें आप जीवन में प्राप्त कर रहे हैं, वह आप अपने मंजिल तक पहुंचने के पहले का एक पड़ाव है। कभी भी कोई अपने मंजिल तक पहुंचता ही नहीं है। मंजिल तो उसका श्मशान घाट है, मंजिल तो उसका वास्तव में मोक्ष ही है, लेकिन उससे पहले अगर हम जीवन में कुछ प्राप्त कर लेते हैं तो वह हमारे जीवन का महज एक पड़ाव है, कभी भी ठहराव नहीं है इस जीवन में। और जिंदगी जब तक चलती रहेगी तब तक हमेशा आगे बढ़ने का प्रयत्न आपको और हमें करना है, लगातार प्रयास करना है, और यही हम भी कर रहे हैं और आपको भी यही करने के लिए कहते हैं। अंत में आखिरी लाइन बोल करके अपनी वीडियो को समाप्त करूंगा। यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो क्या वहीं से जल भी निकलेगा। न हो मायूस न घबराई इस अंधेरे से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। हम लोग लगातार आगे बढ़ करके दिखाएंगे, दुनिया को दिखाएंगे कि हमने आप, आपने हमारे साथ कैसा भरोसा जताया और हमने आपको क्या इस एवज में मैंने आपको क्या दिया। यह आने वाला साल, आने वाला वर्ष आपके लिए बताएगा कि Nishant ज्ञान आपके लिए क्या किया और आपने Nishant ज्ञान के लिए क्या किया और हम दोनों ने मिलकर के कैसा परचम लहराया। ठीक है, चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।